नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel J L Jharkhand lives में। दोस्तों, यहाँ पर जिला ग्रामीण विकास अभिकरण सरायकेला खरसावां की तरफ से नियुक्ति संबंधित विज्ञापन जारी किया गया है और ये मनरेगा के अंतर्गत नियुक्ति की जानी है। और सरायकेला खरसावां में ही एक और विज्ञापन जारी किया गया है जो कि प्रधानमंत्री आवास योजना से संबंधित नियुक्ति की जानी है, पीएमयू के अंतर्गत नियुक्ति की जानी है। तो यहाँ पर दो विज्ञापन हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं सरायकेला खरसावां जिले से। तो दोस्तों, अगर आप J L Jharkhand live channel में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स अगर वीडियो आएगी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो दोस्तों, चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और चलिए हम लोग यहाँ पर पूरे डिटेल्स में इस विज्ञापन को देखते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए, मनरेगा के अंतर्गत ये नियुक्ति संबंधित विज्ञापन जारी किया गया है जिला ग्रामीण विकास अभिकरण सरायकेला खरसावां की तरफ से। तो यहाँ पर कौन कौन से पद हैं, चलिए उसके बारे में हम लोग यहाँ पर डिटेल्स में देख लेते हैं और उसके लिए योग्यता क्या रखी गई है। तो पहला पद है यहाँ पर, वो है प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी और यहाँ पर कुल पदों की संख्या की बात करें तो एक है जो कि जनरल कैटेगरी का है। दूसरा जो यहाँ पर पद है वो है तकनीकी सहायक, सहायक अभियंता के समकक्ष नियुक्ति की जाएगी, इसके लिए भी एक सीट है यहाँ पर और ये भी जनरल कैटेगरी का है। तीसरा जो पद है वो है तकनीकी सहायक कनीय अभियंता के समकक्ष और यहाँ पर कुल छः पदों पर नियुक्ति की जानी है, जिसमें अनुसूचित जनजाति के लिए तीन सीट है, और पिछड़ा वर्ग के लिए एक सीट है और अनारक्षित के लिए जनरल के लिए दो सीट है। उसके बाद लेखा सहायक के लिए यहाँ पर देख लीजिए एक पद पर नियुक्ति की जानी है और इसके लिए यहाँ पर जो है जनरल कैटेगरी का ये सीट है। और कंप्यूटर सहायक की बात करें तो दो पदों पर नियुक्ति की जाएगी और दोनों ही सीट जो है वो अनुसूचित जनजाति के लिए रिजर्व है। और यहाँ पर छठा जो अगला जो यहाँ पर पद है वो है रोजगार सेवक के लिए। यहाँ पर कुल तेरह पदों पर नियुक्ति की जानी है, जिसमें अनुसूचित जनजाति के लिए पाँच सीट है, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए एक सीट है और जनरल कैटेगरी के लिए यहाँ पर सात सीट अवेलेबल है। तो कुल यहाँ पर अगर हम लोग अगर बात करें तो यहाँ पर चौबीस पदों पर नियुक्ति की जानी है। ठीक है, तो ये जो मनरेगा के अंतर्गत नियुक्ति की जाएगी। इसके लिए यहाँ पर क्या योग्यता रखी गई है, चलिए हम लोग डिटेल्स में यहाँ पर देख लेते हैं। और यहाँ पर देख लीजिए, आवेदन अंतिम प्राप्ति की तिथि जो है वो तेईस दस दो हज़ार इक्कीस है। ये Official Website पर आपको आवेदन जमा करना है, ऑनलाइन जमा करना है। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ पर क्लिक करके आसानी से जो है Official Website पर आवेदन कर सकते हैं। और ये जो आवेदन शुरू हुआ था वो आठ दस दो हज़ार इक्कीस से प्रारंभ होकर तेईस दस दो हज़ार इक्कीस तक यहाँ पर आप आवेदन जमा कर सकते हैं। तो शैक्षणिक योग्यता क्या रखी गई है, चलिए हम लोग ये भी देख लेते हैं यहाँ पर। तो प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी के लिए सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से किसी भी संकाय एवं विषय में स्नातक प्रतिष्ठा पचपन प्रतिशत अंकों के साथ उत्तीर्ण होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर देख लीजिए, किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से अगर आपका ग्रेजुएशन है और पचपन प्रतिशत अंक है तो यहाँ पर आप आवेदन कर सकते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पर आ, ये सारी जो क्वालिफिकेशन मांगी गई है ये अतिरिक्त योग्यता मानी जाएगी। उसके बाद दूसरा जो पद है वो तकनीकी सहायक सहायक अभियंता के समकक्ष जो पद है उसके लिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करें तो सरकारी मान्यता प्राप्त संस्थान से सिविल संकाय में बीई या फिर बीटेक होना अनिवार्य होगा। ठीक है, या और बाकी सारी चीज़ें जो है यहाँ पर वो अतिरिक्त योग्यता मानी जाएगी। उसके बाद तकनीकी सहायक कनीय अभियंता के समकक्ष जो नियुक्ति की जाएगी इसके लिए सिविल संकाय में डिप्लोमा यहाँ पर अनिवार्य योग्यता होगी। ठीक है, डिप्लोमा जो किए हुए हैं सिविल संकाय से, सिविल ब्रांच से, तो वो यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। चौथा पद जो था वो लेखा सहायक के लिए था और इसके लिए क्वालिफिकेशन की बात करें तो सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से बीकॉम ऑनर्स या सामान्य बीकॉम में कम से कम आपका पचपन प्रतिशत अंक से क्वालिफाई होना चाहिए। ठीक है, और बाकी सारी चीज़ें जो है यहाँ पर वो है अतिरिक्त योग्यता रखी गई है। कंप्यूटर सहायक के लिए क्या योग्यता रखी गई है वो भी देख लीजिए। तो सरकारी सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से निम्नांकित कोटि के व्यक्ति आवेदन दे सकेंगे। तो कौन कौन लोग यहाँ पर कंप्यूटर सहायक के लिए आवेदन कर सकते हैं? जो बीएससी कंप्यूटर ऑनर्स किए हुए हैं, बीएससी कंप्यूटर सामान्य किए हुए हैं, बीसीए किए हुए हैं, सामान्य स्नातक उत्तीर्ण के पश्चात अगर पीजीडीसीए किए हुए हैं तो वो यहाँ पर आवेदन जमा कर सकेंगे। ठीक है, तो जो ग्रेजुएशन किए हुए हैं, ग्रेजुएशन के बाद पीजीडीसीए किए हुए हैं तो वो भी यहाँ पर आवेदन के पात्र होंगे। ठीक है, और ये सब अतिरिक्त योग्यता रखी गई है। ग्राम रोजगार सेवक के लिए यहाँ पर क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से इंटरमीडिएट या मैट्रिक परीक्षा के बाद किसी भी ट्रेड में आईटीआई यहाँ पर आपका होना चाहिए, या फिर मैट्रिक के बाद अगर आईटीआई किए हुए हैं तो आपको तो भी आप यहाँ पर आवेदन जमा कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है वो अतिरिक्त योग्यता रखी गई है। तो ये महत्वपूर्ण यहाँ पर जानकारी है। और यहाँ पर सैलरी की बात करें तो प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी को उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी दिए जाएंगे। ठीक है, तकनीकी सहायक जो सहायक अभियंता के समकक्ष होंगे उनको उन्नीस हज़ार दो सौ चौंतीस रुपये दिया जाएगा। और तीसरा पद जो है वो तकनीकी सहायक के लिए है, कनीय अभियंता के समकक्ष, और इनको सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये सैलरी दी जाएगी। लेखा सहायक के लिए दस हज़ार रुपये यहाँ पर दिया जाएगा, कंप्यूटर सहायक के लिए दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे और ग्राम रोजगार सेवक को साढ़े सात हज़ार रुपये प्रति माह जो यहाँ पर दिए जाएंगे। ठीक है, तो ये यहाँ पर कट ऑफ की उम्र रखी गई है। यहाँ पर कम से कम जो है देख लीजिए अधिकतम उम्र जो सीमा रखी गई है वो एक दस दो हज़ार इक्कीस यानी कि एक अक्टूबर को यहाँ पर एक अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को डेट ऑफ जो यहाँ पर एज का कट ऑफ होगा वो यहाँ पर गिना जाएगा, काउंट किया जाएगा। कम से कम आपका यहाँ पर इस आवेदन के लिए यहाँ पर अठारह वर्ष होना चाहिए। अधिकतम की बात करें तो जनरल को, जनरल के लिए पैंतीस वर्ष, ओबीसी के लिए यहाँ पर जो है वो सैंतीस वर्ष, जो महिला है किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करती हैं उनके लिए अड़तीस वर्ष और एस सी एस टी के अभ्यर्थियों के लिए चालीस वर्ष यहाँ पर अधिकतम उम्र सीमा रखी गई है। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको आवेदन करना है। चलिए हम लोग यहाँ पर दूसरा विज्ञापन जो है सरायकेला खरसावां जिले से उससे देख लेते हैं।
तो ये है दूसरा विज्ञापन यहाँ पर जिला ग्रामीण विकास अभिकरण सरायकेला खरसावां की तरफ से, और ये पीएमयू के अंतर्गत प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण अंतर्गत जिला और प्रखंड स्तर पर गठित पीएमयू के संबंधित यहाँ पर नियुक्ति की जानी है। तो यहाँ पर देख लीजिए पद का जो नाम है वो है लेखापाल सह कंप्यूटर ऑपरेटर, जिला स्तर पर नियुक्ति की जाएगी। एक पद है और जनरल कैटेगरी का है, उम्र सीमा अठारह से तीस वर्ष है, एक एक दो हज़ार बीस के अनुसार यहाँ पर एज जो है वो कटअप काउंट किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो मान्यता प्राप्त बोर्ड विश्वविद्यालय संस्थान से वाणिज्य यानी कि कॉमर्स में आपका इंटरमीडिएट होना चाहिए, डीसीए सर्टिफिकेट होना चाहिए, कोर्स होना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर छः माह का कार्य अनुभव मांगा गया है और हिंदी अंग्रेजी टाइपिंग भी आनी चाहिए। पंद्रह हज़ार रुपये आपको सैलरी दिया जाएगा पर मंथ। दूसरा जो पद है वो है लेखापाल सह कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए प्रखंड स्तर पर, और यहाँ पर कुल सीटों की बात करें तो नौ सीट है, जिसमें कि पाँच यहाँ पर अनारक्षित है, चार अनुसूचित जनजाति के लिए है, ठीक है। और उम्र सीमा की बात करें यहाँ पर तो आ, देख लीजिए 18 से 30 साल यहाँ पर उम्र सीमा होनी चाहिए, एक एक दो हज़ार बीस के आधार पर यहाँ पर की जाएगी। और क्वालिफिकेशन की बात करें तो मान्यता प्राप्त बोर्ड विश्वविद्यालय संस्थान से वाणिज्य यानी कि कॉमर्स में इंटरमीडिएट उत्तीर्ण के पश्चात डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन के साथ साथ यहाँ पर सर्टिफिकेट होना चाहिए, छः माह का एक्सपीरियंस होना चाहिए और हिंदी इंग्लिश टाइपिंग भी आपको आना चाहिए। दस हज़ार रुपये प्रति माह आपको सैलरी दिया जाएगा। तो जो भी अभ्यर्थी इच्छुक है वो Official Website पर apply R D Jharkhand dot G O V dot in पर अप्लाई आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। और इसकी अंतिम तिथि जो रखी गई है वो तेईस दस दो हज़ार इक्कीस है, यानी कि तेईस अक्टूबर तक आप यहाँ पर जमा कर सकते हैं ऑनलाइन आवेदन। तो चलिए हम लोग यहाँ पर Official Website पर चलते हैं और देखते हैं कि कैसे आप वहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। तो ये है Official Website और यहीं पर आपको आना है। मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां पर क्लिक करके आसानी से यहां पर आ सकते हैं और यहीं पर आपको आवेदन करना है। देख लीजिए सरायकेला खरसावां के लिए यहाँ पर जो है वो आवेदन यहाँ पर मंगाए गए हैं। और यहाँ पर देख लीजिए कि ये जो आ, तो यहीं पर आपको रजिस्टर के ऑप्शन पर क्लिक करना है और रजिस्टर पर क्लिक करते ही आपका एक फ्रेश पेज यहाँ पर ओपन होगा। और यहाँ पर देख लीजिए अलग अलग पदों के लिए जो आवेदन मंगाए गए हैं उसके लिए यहाँ पर रजिस्टर टू अप्लाई पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करते ही आपका फिर से एक नया पेज ओपन होगा। यहाँ पर प्राइमरी डिटेल्स आपको फिलअप करने हैं, नेम डालना है, डेट ऑफ बर्थ एंटर करना है, मोबाइल नंबर डालना है और यहाँ पर ईमेल आईडी अपना एंटर कर लीजिएगा। पासवर्ड यहाँ पर आपको खुद से एट डिजिट का आ, क्रिएट करना है, यहाँ पर कंफर्म करिएगा और उसके बाद यहाँ पर रजिस्टर नाउ पर क्लिक करिएगा। इसके साथ ही आपको ईमेल और मैसेज मोबाइल नंबर पर जो है आपको मैसेज प्राप्त होगा और मैसेज प्राप्त होने के बाद आपको वापस यहाँ पर होम मेनू में आना है और यहाँ पर जो लॉगिन का ऑप्शन दिया गया है इस पर आना है और यहाँ पर लॉगिन करना है, और जो कि ईमेल आईडी होगा आपका, इंटर पासवर्ड होगा और ये जो कैप्चा दिया हुआ वो यहाँ पर इंटर करके लॉगिन करके पूरी तरह से फॉर्म डिटेल्स में भर करके कोई भी आपको यहाँ पर शुल्क जो है वो नहीं लिया जा रहा है, तो आप ऑनलाइन आवेदन पूरी तरह से जितनी सारी डिटेल्स है वो भर के जमा कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इसमें सारी जानकारी आपको मिल गई होगी। अगर वीडियो पसंद आई आपको जरूर लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को आप लोग अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दिया करिए ताकि अन्य लोग भी यहाँ पर जुड़ सकें और सारी जानकारी पा सकें।
यदि आप जे पी एस सी की तैयारी कर रहे हैं तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज़ के लिए डाउनलोड करें आज ही हमारा।